C4 pathway C3 pathway के अलावा एक carbon fixation का पाथवे है और इस पाथवे को 1966 में दो ऑस्ट्रेलियन साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया था, जिनका नाम था हैच एंड स्लैक। और ये ट्रॉपिकल या सब ट्रॉपिकल या ड्राई कंडीशन में जो प्लांट्स ग्रो होते हैं, हम लोगों के इंडिया में भी जो कंडीशन जैसे राजस्थान है, पंजाब है, हरियाणा है, जहाँ पर सनरेज ज़्यादा आती हैं, थोड़ा टेम्परेचर हाई रहता है, वहाँ पर ऐसी कंडीशन होती है कि c4 pathway जो है वो बहुत हेल्पफुल है प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए, बायोमास की प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए ये बहुत हेल्पफुल है। और ये मोस्टली हम लोगों की तरफ जो होने वाले क्रॉप्स हैं, जैसे मेज़ है, सॉर्गम है, शुगर केन है, मिलेट है और भी बहुत सारे प्लांट्स हैं जिनमें c4 pathway पाया जाता है। c4 pathway जो है एक इफिशिएंट तरीका है कार्बन को अपटेक करने का as compare to c3 pathway. तो सी c4 pathway में दो सेल लगते हैं और c3 pathway में एक ही सेल में हो जा रहा था काम, इसमें दो सेल इनकारपोरेट होते हैं और दोनों सेल आ, काम करते हैं। एक होता है mesophyll cell और दूसरा होता है bundle sheath cell. यहाँ पर देखिए एक ये c4 plant की लीफ की एनाटॉमी है जिसको Kranz anatomy कहेंगे। और इसमें देखिए ये vein है, vein को vascular bundle भी कहते हैं और लीफ के केस में इसको vein भी कह लेते हैं। इसमें जाइलम होगा, फ्लोएम होगा। ये mesophyll cells जो होते हैं, लार्ज mesophyll, mesophyll cells जो हैं, इसको सराउंड करते हैं और इसकी एक लेयर या एक से अधिक लेयर भी फॉर्म कर सकते हैं। इसके बाहर bundle sheath cell के बाहर जो दूसरी लेयर बनेगी वो mesophyll cells की होगी। इस Kranz anatomy में जो विशेषता है कि mesophyll cells में तो क्लोरोप्लास्ट प्रोमिनेंटली पाया जाएगा, लेकिन जो bundle sheath cells होंगे उनके अंदर जो क्लोरोप्लास्ट होंगे वो रूडिमेंट्री होंगे। नंबर तो ज़्यादा होंगे लेकिन रूडिमेंट्री कंडीशन में आ, ये इसमें जो ग्रेना है वो फ्रैक्चर्ड रहेगा। इस तरह से ये एनाटॉमी होती है जिसको Kranz anatomy कहते हैं। और वहीं पर ये देखिए एक three sorry C three pathway है जिसमें ये vein है या vascular bundle है जिसमें जाइलम है और फ्लोएम है और इसको बंडल, bundle sheath cell जो है सराउंड किए हुए है। और इसमें देखिए क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जा रहा है, और जबकि इसमें क्लोरोप्लास्ट जो हैं थोड़ा ज़्यादा प्रमुखता से पाए जा रहे हैं। जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो स्टोमा के थ्रू इसमें जाएगा। स्टोमा जो है सिंगुलर है और जब इसको कई स्टोमा हो जाएंगे तो स्टोमेटा कहेंगे, वो प्लूरल हो जाएगा। आपको समझने के लिए देखिए एक ये c3 pathway है। c3 pathway में outside carbon dioxide mesophyll cells के द्वारा आएगी और वो उसी में mesophyll cell में ही कैल्विन साइकिल चलेगी। तो कैल्विन साइकिल में जब चलेगी तो कार्बन डाइऑक्साइड सबसे पहले कंबाइन करती है, रिएक्ट करती है आर यू बी पी से। आर यू बी पी क्या होगा? रिब्यूलोज वन फाइव बिसफॉस्फेट। और जो एंजाइम इसको, इस रिएक्शन को कराएगी, कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स कराएगी, इनऑर्गेनिक कार्बन जो ऑर्गेनिक फॉर्म में अब फिक्स होगा तो वो फिक्स कराने वाली एंजाइम जो होती है उसको कहते हैं, शॉर्ट में कहेंगे रुबिस्को और लॉन्ग फॉर्म उसका बहुत लंबा हो जाता है रिब्यूलोज वन फाइव बिसफॉस्फेट कार्बोक्सिलेज ऑक्सीजनेज, क्योंकि वो कार्बोक्सिलेशन का भी काम करती है, carbon fixation का भी काम करती है और ऑक्सीडेशन का भी काम करती है। उसमें, उस एंजाइम में एक ही एक्टिव साइट जो होती है वो दोनों फंक्शन कराती है। जिस Kranz anatomy में जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो बाहर से आएगी। ये स्टूडेंट्स, ये जो दो लाइन दिखलाई जा रही है ये एक्चुअली प्लांट से, कोई भी सेल तो एक ही मेम्ब्रेन से सराउंडेड होता है और वो मेम्ब्रेन जो होती है वो लिपिड की बाई लेयर होती है। तो ये जो है लिपिड की एक लेयर है और ये लिपिड की दूसरी लेयर है। ये लार्ज mesophyll cell है और इससे लगा हुआ ये सेल देखिए bundle sheath cell है, दोनों अटैच्ड हैं और दोनों जानते हैं कि प्लांट सेल्स कनेक्टेड भी होते हैं by means of plasmodesmata. Plasmodesmata plural है और प्लाज्मोडेस्मा सिंगुलर है। ये कनेक्शन दोनों के होंगे। सबसे पहले इसमें c4 path में, पाथवे में कार्बन डाइऑक्साइड फिक्स की जाएगी, रिएक्ट करेगी। जो कंपाउंड होगा या जो मॉलिक्यूल होगा उसको कहेंगे फॉस्फोइनॉल पायरुवेट, इसको शॉर्ट में पेप भी कहेंगे। यह एक थ्री कार्बन कंपाउंड है और जो एंजाइम कार्बन डाइऑक्साइड और पेप के रिएक्शन को कराएगी उसको कहेंगे पेप कार्बोक्सिलेज या पेपकेज भी इसको कहेंगे। और ये जो प्रोडक्ट बनाएगी एक ऑर्गेनिक एसिड बनेगी जिसको कहेंगे ऑक्सैलो एसिटेट या oxalo acetic acid. C three pathway में जो फर्स्ट प्रोडक्ट बनता है वो थ्री फास्फोग्लिसरेट बनता है या थ्री फास्फो ग्लिसरिक एसिड कहते हैं उसको। और c4 पा-, पाथवे में जो फर्स्ट प्रोडक्ट बनता है वो एक फोर कार्बन कंपाउंड है जिसको कहेंगे ऑक्सैलो एसिटेट या शॉर्ट में इसको ओ ए ए भी कह देते हैं। अब इसी mesophyll cells में एक बात और बता दें पेप कार्बोक्सिलेज के बारे में कि इस एंजाइम की कार्बन डाइऑक्साइड के लिए बहुत हाई एफिनिटी है और ऑक्सीजनेशन के लिए वेरी लो या नो एफिनिटी है। तो ये बहुत ही उपयुक्त है और c4 pathway में carbon fixation में बहुत इफिशिएंट रोल अपना ये अदा करती है, निभाती है। तो ऑक्सैलो एसीटेट जो है mesophyll cell में ही चेंज हो जाएगा मैलेट में। आप जानते हैं कि इसमें सी ओ टू और हाइड्रोजन mesophyll cell में ट्रांसपोर्ट होते हैं दोनों। तो सी ओ टू और हाइड्रोजन दोनों ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं और ये जो प्रोडक्ट बना है वो मैलेट है। मैलेट जो है फोर कार्बन कंपाउंड है। ये देखिए फोर सर्कल्स बनी हुई हैं ये बताने के लिए। और ये फिर यहाँ से प्लाज्मोडेस्मा के थ्रू ट्रांसपोर्ट होगा और आ जाएगा bundle sheath cell में। ये देखिए bundle sheath cell है, दोनों अटैच्ड हैं। जब ये bundle sheath cell में आ जाएगा मैलेट, जो कि एक फोर कार्बन कंपाउंड है, तो इसका डीकार्बोक्सिलेशन होगा। मतलब कार्बन निकल रहा है तो डीकार्बोक्सिलेशन के थ्रू कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी। तो चार कार्बन है यहाँ, फोर है, और फोर से एक कार्बन डाइऑक्साइड में निकल गई, बचा तीन, वो पायरुवेट बन गया। ये पायरुवेट यहाँ से डिफ्यूज करके फिर से आ जाएगा mesophyll cell में, और ये जो carbon dioxide bundle sheath cell में आ गई, तो bundle sheath cell की एक प्रॉपर्टी है कि इसकी वॉल्स ठीक होती हैं, इसके थ्रू गैसियस एक्सचेंज नहीं हो सकता है और इसमें एयर स्पेसेस भी नहीं होते हैं। तो एयर स्पेसेस नहीं होंगे सेल्स के बीच में, तो इसमें यहाँ पर नेचुरली कार्बन डाइऑक्साइड की का कंसंट्रेशन बहुत अधिक हो जाएगा। और यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड का या कार्बन का फिक्सेशन बहुत ही इफिशिएंट ढंग से ये रुबिस्को एंजाइम करती है। तो डीकार्बोक्सिलेशन के बाद जो कार्बन डाइऑक्साइड निकल, निकली इससे मैलेट से, वो रुबिस्को की साइट को पंप की जाती है। आप जानते हैं कि बायोलॉजिकल सिस्टम में जब कभी भी कोई चीज़ पंप की जाती है तो वो एक्टिवली होती है, तो एक्टिवली वहाँ ट्रांसपोर्ट होगी, मतलब एनर्जी खर्च होगी। पायरुवेट जो है आ गया फिर यहाँ देखिए mesophyll cell में, और mesophyll cell से यहाँ पर दो एटीपी खर्च होगा और दो हाई एनर्जी फॉस्फेट इससे अटैच होंगे, और उसके द्वारा फिर से पीईपी फिर से एक थ्री कार्बन कंपाउंड फिर से रीजनरेट हो गया और ये फिर से कार्बन डाइऑक्साइड की आ, से अटैच करके ये साइकिल को चलाएगा। ये जो कार्बन डाइऑक्साइड रुबिस्को के पास चली गई, उसकी साइड पर पंप कर दी गई, तो रुबिस्को का काम है कार्बोक्सिलेशन, मतलब ये कार्बन को फिक्स करेगी और कार्बन को फिक्स कर इफिशिएंटली फिक्स करेगी, और ये कैल्विन साइकिल के थ्रू अब काम होगा। तो Calvin cycle C three photosynthesis और c4 pathway दोनों में एक ही चीज़ होती है और एक ही तरह से काम करेगी। मतलब फिर वही इस साइकिल में Ribulose one five bisphosphate with the help of rubisco enzyme. Carbon dioxide fix होगी, वेरी इफिशियंटली फिक्स होगी, और सब मिला के यहाँ से जब आएंगे साइकिल चलेगी तो ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के ट्वेल्व मॉलिक्यूल्स बनेंगे। ये ट्वेल्व मॉलिक्यूल्स जो होते हैं इसमें से टू मॉलिक्यूल्स ग्लूकोज का फॉर्मेशन करेंगे और जो टेन मॉलिक्यूल्स ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के बचते हैं वो फिर से फाइव फाइव कार्बन के दो मॉलिक्यूल रिबुलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट के फाइव फाइव कार्बन के दो मॉलिक्यूल्स बन जाएंगे। तो ये साइकिल चलती रहेगी और ग्लूकोज हमें मिलता रहेगा प्लांट को। तो ये बहुत ही इफ़िशियंट है carbon fixation का तरीका, और ऐसा अगर नहीं होता तो कार्बन का फिक्सेशन, अगर ये साइकिल नहीं होती तो कार्बन का फिक्सेशन नहीं होता। तो इसके दो फायदे हैं। एक तो ये फोटो रेस्पिरेशन को मिनिमाइज़ करती है। बहुत सारी बुक्स में लिखा गया है कि सी फोर में फोटो रेस्पिरेशन एब्सेंट होता है, लेकिन ये मिनिमम पर ला के छोड़ देती है। ऐसा नहीं कि थोड़ा बहुत होता नहीं, थोड़ा बहुत होता है। अगर ऑप्शन में कहीं आपको आए कि एब्सेंट है, मिनिमम है, तो मिनिमम जो है वो ज़्यादा सही आंसर है। और ये इंक्रीज़ करता है great productivity of the biomass. ये बायोमास को बहुत अधिक बढ़ा देता है carbon fixation के थ्रू। इसमें C4 plant प्लांट्स में दो सेल्स इन्वॉल्व हुए, एक mesophyll सेल इन्वॉल्व हुआ और दूसरा bundle sheath सेल इन्वॉल्व हुआ। Bundle sheath सेल थिक है, थिक वाल्ड है, गैसेस के लिए इम्परमिएबल है और इसमें एयर स्पेसेस नहीं है इन सेल्स के बीच में, तो ये बहुत ही प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने वाला है। C4 pathway में दो एटीपी के मॉलिक्यूल यहाँ खर्च हो जाते हैं, स्पेंड हो जाता है पायरुवेट से पेप बनने में। सब ट्वेल्व एडिशनल एटीपी मॉलिक्यूल जो है और खर्च होते हैं एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल के बनने में as compare to C three pathway. C three pathway में एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल बनने में ट्वेल्व मॉलिक्यूल्स कम खर्च होता है और सी फोर में ट्वेल्व मॉलिक्यूल्स अधिक खर्च हो जाते हैं।